ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। करते हैं शुरुआत देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। Lucknow में होली के अगले दिन पुलिस लाइन में अधिकारियों ने भी जमकर होली खेली। इस मौके पर Lucknow commissioner DK Thakur, JCP law and order Piyush Modaria सहित सभी डीसीपी, एडीसीपी, एसपी ने मौजूद रहे मौके पर। इस दौरान सभी लोगों ने एक दूसरे के गुलाल लगाए और साथ में मिलकर जमकर डांस भी किया। तो Lucknow में होली के मस्ती में तमाम अधिकारी डूबे नजर आए। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से मौज मस्ती के साथ होली का त्योहार मनाया गया। आजमगढ़ में कोरोना नियमों को ताक पर रखकर एक बर्थडे प्रोग्राम का आयोजन कराया गया। इस दौरान बार बालाओं ने डांस किया। उनका डांस देखने के लिए हजारों की संख्या में लोग एकत्रित हुए। बता दें कि इस वक्त प्रदेश में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। साथ ही सरकार ने ऐसे आयोजनों के लिए गाइडलाइन भी जारी की है। फिलहाल मामला संज्ञान में आते ही एसपी ने जांच के आदेश दे दिए हैं। तो कोरोना नियमों को ताक पर रखकर त्योहारों पर बार बालाओं का डांस, तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से आजमगढ़ में ये बार बालाओं का डांस का वीडियो सामने आया है, जिसमें तमाम लोग, वहीं इस पार्टी में कई लोगों की भीड़ भी इकट्ठा हुई, जिसमें कोरोना प्रोटोकॉल्स की धज्जियां उड़ाई गईं।
देखिए, कोविड की गाइडलाइन इस समय पुनः लागू हो गई है। सोशल डिस्टेंसिंग और कोई भी आयोजन करने से पूर्व उसमें अनुमति लेना आवश्यक हो गया है। तो अनुमति के उपरांत ही कोई आयोजन होगा, चाहे वो किसी तरह की, चाहे डीजे बजाने की अनुमति हो, चाहे उसमें किसी कलाकार के लाने की अनुमति हो। अगर अनुमति होगी तो तो आयोजन होगा, अनुमति नहीं होगी तो आयोजन नहीं होगा। इसमें सारी चीज़ कवर हो जाती है। धारा 144 भी लगी है तो उसमें अनुमति वैसे भी जरूरी है। पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी हो गई है तो हर चीज़ के लिए अनुमति की जरूरत है किसी ऐसे फंक्शन के लिए। तो इस समय तमाम बंदिशें लगी हुई हैं और बिना अनुमति के कोई आयोजन होगा तो।
Lucknow के चिन्हट थाना क्षेत्र में भीषण आग लग गई। आग की चपेट में आने से कई होटल और रेस्टोरेंट जलकर खाक हो गए। मौके पर पहुँची दमकल की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। फिलहाल आग लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है। तो Lucknow से हम बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से एक रेस्टोरेंट में आग लग गई। आग की चपेट में आने से काफी लाखों का सामान जलकर खाक हो गया है। तो Lucknow से बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां एक रेस्टोरेंट में आग लगने के चलते ये हादसा हुआ। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से आग ने देखते ही देखते पूरे रेस्टोरेंट को अपनी चपेट में ले गया। हालांकि कई लाखों का सामान इसमें जलकर खाक हो गया है, काफी लाखों का नुकसान हुआ है। वहीं दमकल की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया गया। मैनपुरी के गौशलपुर में लाइन फॉल्ट होने के कारण एक खेत में आग लग गई। आग इतनी भीषण थी कि इसे बुझाने के लिए आसपास के लोग मौके पर इकट्ठा हो गए। काफी मशक्कत के बाद लोगों ने आग पर काबू पाया। लोगों का कहना है कि हम लोगों ने बिजली विभाग को कई बार ये सूचना दी थी कि खेत के ऊपर से जाने वाली लाइन को ऊपर कर दे, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हुई। लोगों ने यह भी आरोप लगाया कि हमने फायर ब्रिगेड को आग लगने की सूचना दी, लेकिन वो मौके पर नहीं पहुंचे। तो लाइन फॉल्ट के चलते ये हादसा हुआ है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से भयंकर आग लगी हुई है। बिजली विभाग को कई बार हालांकि ये सूचना दी जा चुकी है कि लाइन को सही करवाया जाए और इसको और ऊंचाई दी जाए, जिसके कारण ही ये हादसा हुआ है। एक खेत में लाइन फॉल्ट के चलते आग लग गई।
आग पूरे गांव के पांचों गांव के लोगों ने आग मिलकर आग बुझाई है।
पांचों गांव ने आग बुझाई है।
लोगों ने बहुत मुश्किल से आग बुझाई। लगातार प्रशासन से संपर्क होता रहा, लेकिन प्रशासन ने किसी प्रशासन।
आजमगढ़ के मुबारकपुर थाना क्षेत्र में अज्ञात हमलावरों ने घर में सो रहे दंपत्ति पर धारदार हथियार से हमला बोल दिया। हमलावरों ने जहां पति की गला रेत कर हत्या कर दी, वहीं पत्नी को भी चाकू मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर और घायल पत्नी को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती करा दिया है। तो आजमगढ़ में हम आपको खबर दिखा रहे हैं, जहां पति पत्नी को निशाना बनाया कुछ हमलावरों ने लूटपाट की घटना को अंजाम दिया और पति की गली गला रेत कर हत्या कर दी। वहीं पत्नी भी गंभीर रूप से घायल है, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
गली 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 क्या होता है? What is गली?
सोनभद्र से एक मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। वीडियो में कुछ लड़के एक दूसरे पर लाठी डंडों की बरसात करते दिखाई दे रहे हैं। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि ये वीडियो रॉबर्ट्सगंज कोतवाली क्षेत्र के छपका गांव का है। तो सोनभद्र से हम आपको बड़ी खबर दिखा रहे हैं, जहां पर कुछ युवकों के बीच लाठी डंडे की चलने की वारदात को अंजाम दिया गया। हालांकि मामला पुलिस थाने में पहुंच चुका है और वीडियो भी वायरल हुआ, जिसके बाद वीडियो संज्ञान में आते ही पुलिस द्वारा इस पर कार्रवाई की जा रही है। तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कुछ युवक आपस में लाठी डंडे बरसाते हुए दिखाई दे रहे हैं। हरदोई में ट्रैक्टर की चपेट में आकर एक 12 साल की बच्ची की मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि बच्चा साइकिल से अपने घर जा रहा था, तभी यह हादसा हुआ। फिलहाल अभी तक बच्चे की पहचान नहीं हो पाई है। वहीं दूसरी तरफ पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है, आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। तो हरदोई में एक ट्रैक्टर की चपेट में आने से एक 12 साल के बच्चे की मौत हो गई। वहीं बच्चे की शिनाख्त नहीं हो पाई है अभी तक कि ये बच्चा किसका है, लेकिन फिलहाल पुलिस ने अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और बच्चे के परिजनों को सूचित किया जा रहा है उनका पता लगाकर। तो ये आपने देखा कि किस तरह से कोरोना काल में भी होली के त्योहार पर रंगारंग कार्यक्रमों का आयोजन हुआ, जिसमें बार बालाओं ने डांस किया। इसके साथ ही आपने कई तमाम ऐसी खबरें देखी जिनका सीधा सरोकार आपसे था। फिलहाल के लिए बस इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ। आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए Prime Tv.